कि यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल एकिन दबाना ना भूले देखिए हमारे लेटिस वीडियो सबसे पहले वीपियन नियूज में आपका स्वागत है मैं नुमान कुरेशी आज हम आये हाई कोट के अंदर जहां पर आपा नौहिरा शेक का केस क्लबिंग का मामला होना था जिसके अंदर पहले डिफॉल डेट मिली थी जो के मिली थी दो डिसेंबर की और फिर इन लोग ने सर्कुलेशन दाले थे जिसके उपर एक तारीक मिली थी जो के आज की तारीक मिली थी 11 तारीक और आज की प्रोडक्षon जो लिस लगी थी उसके अंदर जो सीरियल नंबर था वो 49 था और सुबा से मैं यहां पे मौजूद हूँ और इसके अंदर ऐसा था कि प्रोडक्शन जो बॉर्ड है वो आफ्टर लंच चालू होने आ ला था तो जानेंगे अबुबकर भाई से क्या हुआ जजेस एक्चॉल गये थे एक्चॉल सेशन कोट की में इंटर्विव लेने दूसरे जजेस के तो इसलिए जो प्रोडक्शन बॉर्ट था वो डिस्चार्ज कर दिया गया है तो जो हमारा केस क्लबिंग का मैटर है उसकी जो अगली डेट आएगी वो आपको बता दी जाएगी दूसरी अपडेट है कि यह है कि जो बेल अप्लिकेशन का जो बाई मिस्टेक ली ओर्डर में जो पंदरा नॉंबर टाइप हो गया था और कई लोग कुछ अलग-अलग अफ़ाय पहला रहे थे तो उसकी भी डेड अलहम्दुल्ला 18 अक्टोबर है जिसमें जज ने आज ए अंदर क्या तारिक मिलने की वह है अभी देखते इंशाला भी जैसे दो दिसंबर थी दो दिसंबर को हमने 11 ऑक्टोबर पे लेक्या आगए तो इसमें ऐसा कोई पैनिक होने की बात निये जो डेट होती है ना कि कोई लॉयर लेता है और जो जो डेट जनरेट होती है वह कुछ भी नहीं कर सकते नेक्स डे हॉलिडे था उसके बात जब कोट चाली हुआ एप्लिकेशन करें और आज की डेट मिली बट इतफाकन बोर्ट डिस्चार्ज होने की वज़े से नहीं आ पाया नंबर तो इसी तरीके से अभी वापस एक सर्कुलेशन दाल के इंशाला डे सकते हैं जिसको जो करना है वह करता है बट ज cities आता है वो देखता है कि ही और लूगों के वह करना बंद कर दी तो लोगों को करने तो कमेंट हमारा हम अपना काम करते रहेंगे इंशाललह और हैदराबाद का अभी तक डेट आई नहीं है कुछ लोगों ने बोला था 16 तारीक है बड़ जब कॉसली सभी तक जनरेट नहीं हुआ और अनलाइन में कोई अपडेट नहीं आया तो हम लोग उसको कंफर्म नहीं बोल सकते जैसे आएगी तो वह आपको नुमान भाई बता देंगे शाललह ठीक सलीम भाई कुछ बोलेंगे नहीं नहीं बस